नमस्कार, मैं हूं खुशबू हजारे, आप देख रहे हैं खबर ठिकाना। फेसबुक ने अपना दायरा कभी से ही बढ़ा दिया है। इंस्टाग्राम क्या और मेटा तो एक अलग ही दुनिया आ चुकी है। ऐसे में अब मेटा के सामने एक ऐसी प्रॉब्लम खड़ी हो गई है, अगर ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं की मेटा ने तो फिर उन्हें फेसबुक और इंस्टाग्राम बंद करने होंगे, जिससे भारी नुकसान होगा। आज की दुनिया में हर एक इंसान जो है वो इन चीज़ों का एडिक्ट बन चुका है। हर रोज़ फेसबुक पर या तो कुछ देखता है या कुछ ना कुछ पोस्ट करता है। एक ज़िंदगी का हिस्सा बन चुका है फेसबुक और इंस्टा। ऐसे में अगर लोगों को कहा जाए कि फेसबुक और इंस्टा बंद होने जा रहा है तो ये किसी शौक से कम नहीं, लेकिन latest रिपोर्ट्स जो है वो इसी तरफ इशारा करती है। एक्चुअली ये प्रॉब्लम डेटा ट्रांसफ़र को लेकर है। फेसबुक और इंस्टाग्राम का जो डेटा है वो यूएस वाले सर्वर पर ट्रांसफ़र करना चाहता है मेटा। अगर ऐसा नहीं कर पाए तो फिर फेसबुक और इंस्टा को बंद करना होगा। और डेटा ट्रांसफ़र में प्रॉब्लम इसलिए आ रही है क्योंकि डेटा प्राइवेसी को लेकर जो रूल्स हैं उसमें भारी चेंजेस आए हैं। इससे पहले एक गाइडलाइन थी जिसको फॉलो करके किसी भी देश का डेटा मेटा अपने सर्वर पर ट्रांसफ़र कर पाता था, लेकिन अब गाइडलाइंस बदल गई है। ऐसे में मेटा ऐसा करने में असमर्थ हो रहा है। मेटा ने अपनी एनुअल रिपोर्ट में कहा है कि अगर वो यूरोपियन यूज़र्स का डेटा अपने यूएस वाले सर्वर पर ट्रांसफ़र नहीं कर पाए तो फिर उन्हें यूरोप से फेसबुक और इंस्टा को बंद करना होगा। इसके अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है। इससे पहले ये डेटा आसानी से ट्रांसफ़र हो जाता था, लेकिन अब नई गाइडलाइंस के चलते ये डेटा ट्रांसफ़र करना मुश्किल है और अगर ये काम जल्दी नहीं किया गया तो फिर फेसबुक और इंस्टाग्राम को यूरोप में बंद करना पड़ेगा। वेल, अब कोई ऐसा बोलता है कि फेसबुक या इंस्टा यूज़ नहीं करना तो ये किसी सज़ा से कम नहीं लगता है। ऐसे में अगर इंडिया में कभी फेसबुक या इंस्टा बंद हो तो क्या आपके लिए उसके बिना रहना आसान होगा? वैसे तो हमने टिकटॉक को भी बैन होते हुए देखा है और उसके जाने से यहाँ पर इनोवेशंस ही हुए हैं। तो आपको क्या लगता है अगर फेसबुक और इंस्टाग्राम इंडिया में भी बैन होता है तो क्या यहाँ पर भी मेड इन इंडिया ऐप्स आ जाएंगे जो फेसबुक और इंस्टा को रिप्लेस करेंगे? कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें।